एक हजार उपे तक का अच्छा पोटेबल वायरलेस स्पीकर ढूण रहे हैं तो यहाँ इस डब्बे के अंदर है 5W प्रीमियम साउंड क्वालिटी में एक Bluetooth version 5 वाला स्पीकर जो कि आपको water resistance भी है, प्लास रेसिस्टेंस भी है, लाइट वेट भी है और TWS फीचर भी है इसके अंदर और इसके अंदर एक स्ट्रैप भी मिलता है नमस्कार दोस्तों नोबकवास टेक की बात, मैं पिके आपके साथ आज किस वीडियो में लेकर आया हूँ एक और unboxing, जी हाँ, boat stone 190 portable wireless speaker 5 watt, यह आसानी से उपलब्द है 999 रुपए में, boat के website पे, flip card पे और Amazon पर भी, दाम थोड़ा उपर नीचे होते रहता है, तो अच्छा समय अच्छी डील देखकर, यदि आप इसे book करते हैं, तो आपको यह आसानी से 999 रुपए में मिल जाएगा, packaging भी अच्छी थी, और डबे के उपर भी आपको lamination मिल जाता है, तो चली इस lamination को निकाल देते हैं, और आजात करते हैं, नेहा ककर को, लगता है, नेहा ककर इसकी brand investor है, इसलिए डबे पे उसकी तस्वीर चपी है, तो चली है, नेहा ककर जो को हमने कर दिया है, आजजाद, और अब खोलते हैं इस डबे को, और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या-क्या मिलता है, फिर बात करेंगे, इसके features के बारे में, और इसका taste sound भी देखेंगे, यह वाला 5W Bluetooth speaker, जो है, 3 color variants में आता है, purple, red and black, हमारा speaker black color का है, तो चली इसे डबे से बाहर निकाल लेते हैं, बाहर निकालने के लिए इसकी tight packing काफी अच्छी है, तो strap की मदद से हम इसे बाहर निकाल सकते हैं, यह देखी, तो यहाँ speaker के उपर ही टॉप में, आपको boat की branding logo दिख जाती है, फिर यहाँ पर यह दो buttons दिए हुए है, soft buttons दिए हुए, यह है power button और यह दूसरा जो है, वो mode button लगबग 1500 gram इसका वजन है और इसकी build quality काफी अच्छी दिख रही है, यहाँ पर आपको दूसरी side में 3.5 mm audio jack और charging cable लगाने का slot मिल जाता है, speaker के उपरी सतर पर यहाँ पर भी आपको 3 soft touch buttons मिलते हैं, plus, minus और play button मिलते हैं, इसकी मदद से आप volume को up, down, manually कर सकते हैं, इस button की मद एक LED indicator भी है, जो blink होती है, होन होने के condition ही, तो यह 3-4 second का music आपने सुना इसी boat speaker से, अब देखते हैं कि इस package के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है, पैकट में हमें मिलता है, एक micro USB cable, एक AUX cable, एक user manual और एक warranty card, boat stone 190 speaker को तो हमने पहले ही निकाल लिया था, इन सब को रख देते हैं अब साइड में और बात करते हैं, इस product के बारे में करते हैं इसका review, तो चलिए इसे कर लेते हैं, connector और music on, यहां बेगरॉंड में जो music सुन रहे हैं, वो इसी speaker का music है, sound output 5 watt जो लिखा हुआ है, वो बिल्कुल correct लिखा हुआ है, sound में काफे power है, बैक भी life जो है, वो चार गं and squeezy, no issues with connectivity, phone से भी connect किया, tap से भी connect किया, laptop से भी connect किया, और जिती भी devices थी सब से connect करके देख लिया, very easy peasy, अब charging की बात करें, तो किसी भी 5 volt adapter में इसे लगा कर आप इसे चार्ज कर सकते हैं, इसके अदर आपको 800 mAh की battery मिल जाती है, और Bluetooth जो है, उसका version 5 है, Bluetooth का जो range है, वो range driver, full range driver का मतलब क्या होता है, उसे आप समझ लीजे, छोटे radio या small computer का जो speaker होता है, वो होता है single driver system, लेकिन इसमें जो है, वो क्या है, वो full range driver system है, इसमें हमारे कानों की सुनने की जो चमता होती है, जो frequencies हम सुन सकते हैं, उन सभी frequencies को ऐसे speakers आसानी से reproduce कर देते हैं, जबकि single driver system में ऐसा नहीं हो सकता है, तो इस वज़े से क्या होता है, कि ऐसे full range driver वाले speaker जो हते हैं, वो काफी clear sound देते हैं, और सुनने में अच्छा लगता है, IPX7 water resistance है, इसका मतलब यह नहीं कि बाल्टी भर पानी में आप इसे डुबा ले और फिर इसे बजाना शुरू करें, या को quality के हिसाब से देखा जाए, तो अमजन flip card और boat की site से खरीदने का link में आपको description में दे दूँगा, तो आज की इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तो, मिलते अगले वीडियो में किसी अनिजानकारी के साथ, तब तक के लिए बाबाए, जैहिन जै भारत